मेरे काफ़ी सारे व्यूवर्स और सब्सक्राइबर को एक डाउट आता है कि अगर हम रेंट पेमेंट करते हैं या ट्यूशन फ़ी पे करते हैं या फिर वॉलेट में ऐड करते हैं Flipkart Axis bank credit card को लेके, तो जितने अमाउंट हम ऐड करते हैं या ट्रांसफ़र करते हैं अपने bank account में, तो उतने अमाउंट पे हमको एक परसेंट का जो है बैंक चार्ज करते हैं, जिस भी बैंक का क्रेडिट कार्ड होता है। ये पहले नहीं था, यानी कि 2022 में ऐसा नहीं था। आप अगर अपने bank account में ट्रांसफ़र करते थे तो बैंक जो है यानी कि क्रेडिट कार्ड का बैंक आपसे एक रुपये भी चार्ज नहीं करते थे। लेकिन 2023 में ये रूल चेंज हो गया और जिस भी प्लेटफॉर्म से यानी कि पेटीएम से, क्रेड से या मोबीक्विक से यानी किसी भी एप्लीकेशन से पे करते हैं, अपने bank account में पैसा ट्रांसफ़र करते हैं क्रेडिट कार्ड से, तो वो प्लेटफॉर्म तो आपको चार्ज करता ही है एक परसेंट से लेकर ढाई परसेंट के बीच में। और उसके साथ साथ जिस भी क्रेडिट कार्ड से आप पैसा ट्रांसफ़र करते हैं bank account में, वो क्रेडिट कार्ड भी आप एक परसेंट का चार्ज करने लगे हैं। तो जैसा कि ये देख सकते हैं प्रूफ के लिए मैंने जो है सत्रह हज़ार चार सौ सोलह रुपये पचास पैसे जो है अपने bank account में ट्रांसफ़र किए थे इस क्रेडिट कार्ड को यूज करके, और आप देख सकते हैं इस पे मुझे एक परसेंट का जो है बैंक ने चार्ज किए हैं। तो आप देख सकते हैं सत्रह हज़ार चार सौ सोलह रुपये का एक परसेंट कितना होगा, आप इसको हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो एक सौ चौहत्तर रुपये सत्रह पैसे जो है हमको बैंक ने चार्ज किए हैं एक परसेंट के हिसाब से। पेटीएम ने मैं, मैंने पेटीएम से ट्रांसफ़र किए थे अपने bank account में, तो पेटीएम ने दो परसेंट के अप्रॉक्स चार्ज किया था ट्रांसफ़र करने के लिए, वो तो उसका प्लेटफॉर्म चार्ज था यानी कि पेटीएम का अलग से था। और एक्सिस बैंक ने भी एक परसेंट का चार्ज जो है वो किए हैं एक सौ चौहत्तर रुपये, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसका एक परसेंट निकालेंगे तो एक सौ चौहत्तर रुपये होगा। और इस एक सौ चौहत्तर रुपये पे जो है अठारह परसेंट का जीएसटी भी लगाया जाता है बैंक के द्वारा। तो आप देख सकते हैं एक सौ चौहत्तर रुपये को अठारह से मल्टीप्लाई करके हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट जो है इकतीस रुपये पैंतीस पैसे आएंगे। ये सिर्फ Flipkart Axis bank credit card में ही एक परसेंट का चार्ज जो बैंक करता है यानी कि क्रेडिट कार्ड, वो सिर्फ इसी बैंक में नहीं है, सारे ही बैंक आपको अगर आप रेंट ट्रांसफ़र करते हैं तो एक परसेंट का चार्ज आपको करता है, प्लस जो आपका एक परसेंट का बिल आता है उस पर अठारह परसेंट का जीएसटी भी लगाया जाता है। तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, I hope कि आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर कोई भी डाउट है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहाँ पे आपको गाइड कर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।